इन दोर के बैंक आफ बड़ोदा में 35 करोड के चेक फ्रोड मामले में वोकेम लाइफ इंशरेंस प्राइविट लिमिटेट के डारेक्टर सुनील जेन को पुलिस ने गिरफतार किया है आरोपी द्वारा 35 करोड रुपे का चेक बैंक में जमा कराया था मामला खजराना थानाक शितर के स्टार चौराहे के बैंक आफ बड़ोदा का है जहां एम दस्तूर प्राइविट लिमिटेट की खाते से आरोपी सुनील जेन ने 35 करोड रुपे निकालने का प्रियास किया गया था के एम दस्तूर प्राइविट लिमिटेट के संचालक अतुल कुमार को जानकारी लगने के बाद थाने पर इसकी शिकायत दर्ज कराई शिकायत के बाद पुलिस ने वोकेम लाइफ इंशुरेंस प्राइविट लिमिटेट के डारेक्टर सुनील जेन को गिरफतार किया है फिलाल इस मामले में और अन आरोपियों की भूमी का सांदने आ रही है फिलाल पुलिस इस पूरे मामले की जाच पड़ताल कर रही है थाना खजराना में जो 35 करोड के चेक को बनाने का प्रयास हुआ था उसमें आज पुलिस को एक और सफलता मिली है पुलिस ने सुनिल जेन जो की बोकेम प्रेंटल प्राइवेट लिमिटेट के डारेक्टर हैं जिनके दौरा वो चेक लेकर बेंक में गये थे और उसको बनाने का प्रयास किया था उनको गरिफतार किया है और उनसे भी हम लोग पुष्टाच कर रहे है और साथ ही जो चार जो हमने पहले गरिफतार किये थे जो की एक एग्रिमेंट के तहट चेक नों ने दिया था ऐसा उनको बद्वारा बताया था उन सभी का पुलिस रिमांट 26 तक का माननी नियाले से लोग ने लिया है और बाकी सुनिल जेन से भी हम लोग पुष्टाच करके और कल जरुत सुनिल जेन के द्वारा बताया है कि उनको कंपनी में निवेश के नाम पर ये चेक दिया गया था कि पैटीस करोड का दस्तूर कंपनी से निवेश होगा उसमें जो फाइदा होगा कुछ परसंटेज का वह आपको देना होगा इसके लिए इनोंने जानकरी मिली कि उन्हों जिसमें कि इसी पूरी घटना का उन्हों में हवाला देते हुए चेक का जो बैंक में जो अनादर हुआ उसके बारे में पूरी जानकरी उसके दार दी गई है अब तक सारे इसमें किते अरोपी है क्या आगी चारा आरज रोपी हमने घरतता रुकिए और पांच वह जो है 19bas घरतता रोगए अब आगे भी और किसी भूमी का वारे में जानकरी मिलेगी तो उसके अब लोग कारूने करेंगे ब्यूरो रिपोर्ट खबर मत्य प्रदेश शत्तिसकर